नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 8 मार्च, दिन शुक्रवार। खबरों के बढ़ने से पहले आप सभी को Mahashivratri की हार्दिक शुभकामनाएं। अब एक नजर सुर्खियों पर। Mahashivratri का त्योहार आज, सक्षमता परीक्षा का रिजल्ट इस दिन होगा जारी। पीएचईडी विभाग में 1000 से अधिक टेंडर हुआ कैंसिल। KK Pathak ने अतिथि शिक्षकों के बकाया मानदेय को लेकर दिया अपडेट। वोटर लिस्ट में नाम जुड़वाने का अंतिम अवसर। इंग्लैंड के खिलाफ पांचवें टेस्ट मैच के पहले दिन भारत का दिखा दबदबा। अब चले बढ़ते हैं bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। यूपीएससी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में पर्सनल असिस्टेंट के पदों पर निकली भर्ती। पर्सनल असिस्टेंट के पदों पर यूपीएससी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में भर्ती निकाली गई है। आवेदन प्रक्रिया 7 मार्च से ही शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 27 मार्च है। इस भर्ती के तहत कुल 335 पद भरे जाएंगे। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट U P S C online dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए जरूरी है कि उम्मीदवारों ने किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान या यूनिवर्सिटी से बैचलर डिग्री हासिल की हो, साथ ही स्टेनो और टाइपिंग की जानकारी हो। उम्मीदवारों का चयन 3 चरणों में होगा, जिनमें लिखित परीक्षा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल परीक्षण शामिल है। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट को देख सकते हैं। Mahashivratri का त्योहार आज। देश भर में आज Mahashivratri का त्योहार मनाया जा रहा है। इस दिन विशेष रूप से माता पार्वती और भगवान शिव का पूजन किया जाता है। आज का ये दिन कई मायनों में खास है। फाल्गुन महीने के कृष्ण पक्ष की Chaturdashi तिथि को Mahashivratri मनाया जाता है। मान्यताओं के अनुसार आज के दिन माता पार्वती और भगवान शिव का विवाह हुआ था। कहते हैं कि इस दिन भगवान शिव के जीवन में खुशी आई थी। इस खास दिन पर कुछ भक्त निर्जला उपवास रखते हैं तो कुछ भक्त फलहार करते हैं। भक्त इस दिन भगवान भोलेनाथ को उनकी पसंदीदा चीजें जैसे समी का फूल, धतूरे का फूल आदि अर्पित करते हैं। सीएम नीतीश ने भी Mahashivratri पर्व के अवसर पर प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी है। साथ ही कहा है कि ये पर्व हमारी संस्कृति को और मजबूत बनाता है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे शारदा सिन्हा के बारे में। ये bihar की एक प्रसिद्ध गायिका हैं। इन्होंने bihar के मैथिली, वज्जिका और भोजपुरी के अलावे और भी कई गीत गाए हैं। इनका जन्म bihar के सुपौल जिला में 1 अक्टूबर वर्ष 1952 में हुआ था। इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत मैथिली गीतों से की थी। लोकल भाषा में गीतों का एल्बम बनाने के अलावा इन्होंने कई फिल्मी गाने भी गाए हैं, जिसमें सबसे प्रसिद्ध रहा मैंने प्यार किया और हम आपके हैं कौन के गाने। शारदा सिन्हा सबसे अधिक छठ और विवाह के गानों के लिए लोगों के बीच जानी जाती हैं। इनके गाने के बिना छठ मानो अधूरा ही हो। छठ आते ही इनके गानों के धुन सभी जगह गूंजती दिखाई देती है। इनके प्रसिद्ध छठ के गानों में केलवा के पात पर पहले पहिल हम कैली, छठी मैया व्रत त्योहार आदि शामिल है।
सक्षमता परीक्षा का रिजल्ट इस दिन होगा जारी। बिहार में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया है। वहीं सक्षमता परीक्षा का रिजल्ट जारी करने को लेकर शिक्षा विभाग ने बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को दिशा निर्देश दिया है। बीएसईबी की ओर से सक्षमता परीक्षा आयोजित की गई है। इसमें करीब दो लाख नियोजित शिक्षकों ने हिस्सा लिया है। वहीं बता दें कि सक्षमता परीक्षा का परिणाम 23 मार्च को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जारी करेगा। थंब इंप्रेशन और बायोमेट्रिक के मिलान के बाद शिक्षक परीक्षा में उत्तीर्ण होंगे। परीक्षा पास करने के बाद शिक्षकों को विद्यालय आवंटित किया जाएगा। बिहार राज्य खेल प्राधिकरण में कोच की होगी भर्ती। बिहार राज्य खेल प्राधिकरण की ओर से तीन अलग अलग खेलों के लिए कोच की नियुक्ति होने जा रही है। कुश्ती, रग्बी और टेबल टेनिस के कोच की बहाली ली जाएगी। इसके लिए नियुक्तियां निकाली गई हैं। इसके लिए इच्छुक कैंडिडेट 10 मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। इच्छुक कैंडिडेट अधिक जानकारी के लिए बिहार राज्य खेल प्राधिकरण की आधिकारिक वेबसाइट www.biharsport.org/career and opportunity पर विजिट कर सकते हैं। वहीं इसमें अप्लाई करने के लिए सीवी, आधार कार्ड की कॉपी, जन्म प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो आदि को सबमिट करना जरूरी है। आरक्षण की सीमा बढ़ाने के मामले में हाईकोर्ट में फिर होगी सुनवाई। बिहार सरकार द्वारा राज्य में एससी, एसटी, ओबीसी, ईबीसी श्रेणियों की आरक्षण सीमा बढ़ाने के मामले में कोर्ट में सुनवाई हुई है। इसके बाद फिर से इस मामले में सुनवाई होगी। अगले सप्ताह भी सुनवाई जारी रहेगा। चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ गौरव कुमार और अन्य की जनहित याचिकाओं पर हाईकोर्ट की ओर से सुनवाई की जा रही है। 11 मार्च को इस मामले में अगली सुनवाई होगी। मालूम हो कि बिहार सरकार ने 9 नवंबर साल 2023 में एक कानून लाकर आरक्षण की सीमा बढ़ाई थी। इसे कोर्ट में चुनौती दी गई थी। इसके बाद कोर्ट ने इस पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। वहीं अब फिर से इस मामले में सुनवाई होगी। बिहार में बड़े पैमाने पर अधिकारियों का तबादला। बिहार में बड़े पैमाने पर अधिकारियों का तबादला हुआ है। आईएएस, आईपीएस, डीएसपी, एसडीपीओ के ट्रांसफर के बाद अब भूमि एवं राजस्व विभाग के एक सौ अंठानवे अंचलाधिकारी और समकक्ष अधिकारियों का तबादला हुआ है। इसे लेकर सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से सूचना जारी की गई है। जिला समाहर्ता तथा निदेशक और चकबंदी पदाधिकारियों का बड़े पैमाने पर ट्रांसफर हुआ है। आपको बता दें कि बांका के अंचल अधिकारी नागेंद्र प्रसाद को सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय शास्त्री नगर भेजा गया है। वहीं samastipur ताजपुर के अंचल अधिकारी को सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी बंदोबस्त कार्यालय अररिया भेजा गया है। इसी तरह कई अधिकारियों का तबादला हुआ है। बिहार में कई शिक्षकों की नौकरी पर लटकी तलवार। बिहार में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिलाने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया है। इसके लिए शिक्षकों को बीटेट, सीटेट का सर्टिफिकेट आदि अपलोड करना था। इसके लिए लेकिन नवादा जिले में कई ऐसे शिक्षक पाए गए जो एक ही पात्रता सर्टिफिकेट से एक से अधिक जिलों में नौकरी कर रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इसके बाद शिक्षा विभाग ने जांच की है और इसमें करीब 800 मामले ऐसे पाए गए हैं। इसके बाद विभाग ऐसे शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच करेगा। वहीं गलत होने पर शिक्षकों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इनकी नौकरी जा सकती है।
वोटर लिस्ट में नाम जुड़वाने का अंतिम अवसर। लोकसभा चुनाव में अब अधिक समय नहीं बचा है। तारीखों की घोषणा होने के बाद आचार संहिता लागू हो जाएंगे। वहीं इससे पहले आप अपने नाम वोटर लिस्ट में जुड़वा सकते हैं। इसके लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही विकल्प मौजूद हैं। अगर किसी का नाम वोटर लिस्ट में नहीं है तो वह इसमें अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं। इसके लिए आप मतदाता सेवा पोर्टल की आधिकारिक वेबसाइट voters dot E C I dot G O V dot I N पर विजिट कर सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। वहीं ऑफलाइन आवेदन करने के लिए आपको बीईओ से संपर्क करना होगा। KK Pathak ने अतिथि शिक्षकों के बकाया मानदेय को लेकर दिया अपडेट। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने अतिथि शिक्षकों के बकाया मानदेय को लेकर अपडेट दिया है। उन्होंने कहा है कि बिहार के विश्वविद्यालयों में कार्यरत अतिथि शिक्षक पर सरकार जल्द फैसला ले सकती है। इनके बकाया मानदेय और इनके सेवा को लेकर जल्द फैसला आ सकता है। KK Pathak गोपालगंज पहुंचे थे। इसी दौरान इन्होंने इस बात का संकेत दिया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के अनुसार लोकसभा चुनाव से पहले सरकार इस पर फैसला ले सकती है। वहीं इस संकेत के बाद गेस्ट टीचर की उम्मीद जगी। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे बुद्ध स्मृति पार्क के बारे में। ये पार्क बिहार के पटना जंक्शन के पास फ्रेजर रोड में स्थित एक बुद्ध स्मारक पार्क है, जिसका निर्माण भगवान बुद्ध के पच्चीस जन्मदिन के उपलक्ष्य में करवाया गया था। यहाँ पर आपको भगवान बुद्ध के जीवन से जुड़ी कई चीजें, करुणा स्तूप, ध्यान केंद्र और बौद्ध धर्म पर कई पुस्तकें और एक संग्रहालय व पार्क देखने को मिल जाएंगे। यहाँ आप बौद्ध धर्म और गौतम बुद्ध से जुड़ी कई चीजों को सीख सकते हैं और जान सकते हैं। यदि आप कहीं घूमने का प्लान बना रहे हैं तो यहाँ आ सकते हैं। बिहार में मधुमक्खी के पालन के लिए मिलेगा अनुदान। बिहार में मधुमक्खी के पालन के लिए अनुदान दिया जाएगा। इसके लिए सामान्य जाति के लोगों को पचहत्तर प्रतिशत तक का अनुदान मिलेगा, जबकि अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लोगों को नब्बे प्रतिशत तक का अनुदान दिया जा रहा है। इसके लिए बिहार सरकार के उद्यान निदेशालय की आधिकारिक website horticulture dot Bihar dot G O V dot I N पर आवेदन किया जा सकता है। वहीं इस अनुदान का लाभ उठाने के लिए बिहार का नागरिक होना जरूरी है। अप्लाई करने के लिए आधार कार्ड, पैन कार्ड, कृषि दस्तावेज, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र आदि चीजों का होना जरूरी है। बिहार की बेटी ने छोटे पर्दे पर बनाई पहचान, सफलता का बताया रहस्य। बिहार के पूर्णिया जिले की रहने वाली नैन्सी रॉय ने छोटे पर्दे पर अपनी एक अलग पहचान बनाई है। इन्होंने ये रिश्ता क्या कहलाता है में निष्ठा का किरदार निभाया था। इसके अलावा इन्होंने मन सुंदर में रूही का किरदार निभाया था। इस सफलता के पीछे एक लंबा रहस्य है। लोकल न्यूज 18 को उन्होंने साक्षात्कार के दौरान बताया कि साल 2022 में उनके फिल्मी दुनिया में जाने का सफर शुरू हुआ था। इसके बाद ये रिश्ता क्या कहलाता है से उन्हें ब्रेक मिला। उन्होंने कहा कि उनकी सफलता के पीछे उनके परिवार का बड़ा हाथ है और सफल होने के लिए अच्छे लोग, सही समय और सही माहौल का अहम योगदान होता है।
bihar में किसानों के लिए इक्यावन योजनाएं स्वीकृत। bihar में किसानों के लिए इक्यावन योजनाएं स्वीकृत हुई हैं। इसके तहत अब छोटे किसानों को सिंचाई का पानी मिलेगा। सरकार की इस योजना का लाभ पंद्रह जिलों के किसानों को होगा। हर खेत सिंचाई का पानी उपलब्ध कराने के लिए सरकार की ओर से कार्य किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अट्ठाईस योजनाओं सहित राजकीय नलकूप के उन्नीस योजनाओं को मंजूरी दी गई है। किसानों के हित में सरकार ने ये फैसला लिया है। मालूम हो कि muzaffarpur, nalanda, दरभंगा आदि के किसानों को इस योजना का लाभ होगा। मुफ्त बिजली योजना का लाभ लेना हुआ आसान। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का लाभ पाना अब और आसान हो गया है। बिहार डाक परिमंडल ने सभी डाकघरों को रजिस्ट्रेशन के लिए आदेश दिए हैं। इसके लिए अपने नजदीकी डाकघर में जाकर रजिस्ट्रेशन करवाया जा सकता है। डाकघरों के द्वारा ये सुविधा दिए जाने पर लोगों को काफी आसानी होगी। इसके तहत एक करोड़ परिवार को फायदा पहुंचेगा। हर घर में सस्ती बिजली प्रदान करने के लिए सूर्य घर बिजली योजना की शुरुआत हुई है। इस योजना के तहत लोगों को उनके घरों में सोलर पैनल लगवाने के लिए सब्सिडी प्रदान की जाएगी। ये लागत का चालीस प्रतिशत होगा। bihar में बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा का जल्द होगा आयोजन। bihar में राज्य स्तरीय दो वर्षीय बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा का आयोजन जल्द होगा। संभावना जताई जा रही है कि तीस मई को इसकी परीक्षा होगी। वहीं नौ अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय में चार मई तक बीएड प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन किया जा सकेगा। इसके अलावा पाँच मई से ग्यारह मई तक त्रुटि में संशोधन करना संभव हो सकेगा। जानकारी के अनुसार तेरह विश्वविद्यालयों के कॉलेजों में परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। इसमें पटना विश्वविद्यालय, बीएनएमयू, एलएनएलयू, पूर्णिया विश्वविद्यालय आदि शामिल हैं। पटना से न्यू जलपाईगुड़ी के लिए भी चलेगी वंदे भारत ट्रेन। पटना में वंदे भारत ट्रेनों की संख्या में इजाफा होने वाला है। पिछले कुछ दिनों में दो वंदे भारत ट्रेन का ट्रायल किया गया है। पटना लखनऊ वंदे भारत ट्रेन के अलावा पटना के न्यू जलपाईगुड़ी ट्रेन की भी शुरुआत की जाए। ये रांची से वाराणसी तक जाएगी। इन ट्रेनों को जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरी झंडी दिखा सकते हैं। इसका ट्रायल रन आज पूरा हो चुका है। इसके साथ ही bihar में वंदे भारत ट्रेनों की संख्या पाँच हो जाएगी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश भर में कई रेल परियोजनाओं की शुरुआत करने जा रहे हैं। इसमें bihar को नई वंदे भारत ट्रेन मिल रही है। प्रधानमंत्री इसका उद्घाटन ऑनलाइन कर सकते हैं। पीएचईडी विभाग में एक हजार से अधिक टेंडर हुआ कैंसिल। पीएचईडी विभाग में पहले दिन की समीक्षा बैठक के दौरान उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने टेंडर में गड़बड़ी की बात कही थी। इसके बाद डिप्टी सीएम की ओर से करीब एक हजार एक सौ टेंडरों को रद्द कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार ये सभी टेंडर महागठबंधन की सरकार में तत्कालीन मंत्री ललित यादव के आदेश पर निकाला गया था। वहीं विजय सिन्हा के द्वारा टेंडर में गड़बड़ी की बात कही गई थी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि इस मामले में कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल विभाग में टेंडर को रद्द करने के साथ ही टेंडर को पारदर्शिता के साथ निकालने का निर्देश दिया गया है।
प्रदेश में कई जगहों पर तेज पछुआ हवा का असर। प्रदेश में कई जगहों पर तेज पछुआ हवा के कारण तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है। सुबह में इस वजह से कनकनी का एहसास हो रहा है। हालांकि दोपहर में कड़ी धूप से भी लोग परेशान नजर आ रहे हैं। शाम होते ही तापमान में गिरावट देखने को मिल रही। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में आज का मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश का अधिकतम तापमान कुछ जगहों पर 26 से 28 डिग्री तो कुछ जगहों पर 28 से 30 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। तो वहीं न्यूनतम तापमान 10 से 12 डिग्री रहने की बात कही गई है। पीएम मोदी ने बांका के लोगों को दी करोड़ों की सौगात। पीएम नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल माध्यम से बांका के लोगों को 45 करोड़ की योजनाओं की सौगात दी है। पीएम मोदी ने करोड़ों की योजनाओं का शुभारंभ किया है। इस दौरान केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे मौजूद रहे। मंदार पर्वत के विकास के लिए पीएम मोदी ने स्कीम की शुरुआत की है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि मंदार पर्वत ऐतिहासिक और धार्मिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। सुल्तानगंज से बाबा धाम के रास्ते में कांवरियों की सुविधा, मंदार और अंग परिपथ योजना, जैन सर्किट योजना की शुरुआत की है। पीएम की ओर से यहाँ मूलभूत सुविधाओं का उद्घाटन किया गया है। तेजस्वी यादव ने पीएम नरेंद्र मोदी पर बोला हमला। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने पीएम नरेंद्र मोदी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सालों से एक ही परियोजना की कई बार पैकेजिंग रीपैकेजिंग करते हैं। वे कभी रैपर बदलते रहते हैं तो कभी कवर और कलर को बदल देते हैं। तेजस्वी यादव ने कहा है कि सालों से लंबित एक ही आधे अधूरे प्रोजेक्ट का कई बार शिलान्यास और उद्घाटन किया जाता है। हर बार एक ही प्रोजेक्ट को दोहराकर तथाकथित विशेष प्रोजेक्ट बता दिया जाता है। पीएम मोदी की ओर से जनता को भ्रमित करने का असफल प्रयास होता है। पूर्व डिप्टी सीएम ने कहा है कि निर्माण पूरे किए बिना ही एक ही सड़क का कभी एक लेन का शिलान्यास किया जाता है तो कभी सर्विस लेन का उद्घाटन होता है तो कभी दूसरी लेन का कार्यारंभ कर दिखावा किया जाता है। इंग्लैंड के खिलाफ पांचवें टेस्ट मैच के पहले दिन भारत का दिखा दबदबा। भारत बनाम इंग्लैंड के पांचवें और आखिरी टेस्ट मैच के पहले दिन भारत का दबदबा देखने को मिला है। इंग्लैंड टीम के कप्तान बेन स्टोक्स ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया था। इस टीम की शुरुआत अच्छी नहीं थी। बेन डकेत 27 रन बनाकर आउट हो गए थे। इसके बाद अली पॉप 11 रन बनाकर आउट हुए। भारतीय स्पिनर्स ने इंग्लैंड की टीम के को 218 रनों पर समेट दिया। कुलदीप यादव ने पांच विकेट अपने नाम किए, जबकि अश्विन को चार विकेट मिले। वहीं भारतीय टीम ने पहले दिन एक विकेट गंवाकर 135 रन हासिल कर लिए हैं। कप्तान रोहित शर्मा ने अर्धशतक लगाया है। इन्होंने बावन रन बना लिए हैं, जबकि शुभमन गिल ने 26 रन बनाए हैं। यशस्वी जायसवाल ने सत्तावन रनों की पारी खेली है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष 1911 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया था। आज के दिन वर्ष 2008 में बॉम्बे शेयर बाजार ने सूचीबद्धता प्रावधानों को पूरा नहीं करने के कारण 10 कंपनियों के शेयरों में कारोबार निलंबित कर दिया था और फिल्म फेयर ऑफ फुटपाथ ने Kahira international festival for children में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। आज के दिन वर्ष 2009 में भारत के अग्रणी गोल्फ खिलाड़ी ज्योति रंधावा ने थाईलैंड ओपन खिताब जीता था। आज के दिन वर्ष 2018 में भारत के उच्चतम न्यायालय ने सशर्त इच्छा मृत्यु की अनुमति दी थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ नवासी में हरमनप्रीत कौर का जन्म हुआ था, जो कि एक प्रसिद्ध भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से संबंधित वायरल हो रहे इस खबर के बारे में। लोकसभा चुनाव की तैयारियां अभी शुरू हुई हैं कि चुनाव से संबंधित कई फर्जी खबरें लोगों तक पहुंचाई जा रही हैं। इन फर्जी खबरों को पहुंचाने में सबसे बड़ा हाथ सोशल मीडिया का देखा जाता है। अब इसी कड़ी में यूट्यूब के माध्यम से एमबीटी न्यूज सी नाम के एक चैनल द्वारा सुप्रीम कोर्ट और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा दावा किया जा रहा। इस दावे के मुताबिक कहा जा रहा है कि चुनाव आयोग को द्रौपदी मुर्मू ने हद में रहने की बात कही है, लेकिन आपको बता दें कि ये खबर पूरी तरह से फर्जी है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा ऐसा कोई बयान या एक्शन नहीं लिया गया है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी इस जानकारी को साझा की है, जहां इस खबर को पूरी तरह से फर्जी बताया गया है। इसलिए इस तरह के फर्जी खबरों पर विश्वास करने से बचें, साथ ही शेयर करने वाले को भी मना करें। जानिए क्या है व्हाट्सएप और बिजनेस व्हाट्सएप में अंतर। आज के समय में इंटरनेट और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने हमारे जीवन को पहले से और आसान बना दिया है। इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में व्हाट्सएप भी हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपने देखा होगा कि इन दिनों व्हाट्सएप के साथ साथ बिजनेस व्हाट्सएप भी लोगों के बीच काफ़ी चलन में है। लेकिन क्या आपको पता है इन दोनों ही व्हाट्सएप के बीच क्या फ़र्क है? अगर नहीं तो आज हम आपको इन दोनों के बीच के फ़र्क को बताते हैं। आपको बता दें कि व्हाट्सएप का इस्तेमाल हम पर्सनल चीज़ें या दोस्तों और रिश्तेदारों से मैसेज और वीडियो चैट आदि के लिए करते हैं, तो वहीं बिजनेस व्हाट्सएप का इस्तेमाल हम बिजनेस से संबंधित कामों के लिए करते हैं। यदि आप अपने व्हाट्सएप पर अपने ग्राहकों को जोड़ना चाहते हैं तो ये सबसे बेहतर विकल्प होगा। इसके जरिए आप बिजनेस व्हाट्सएप से बिजनेस का ऐड कर सकते हैं या ग्राहकों तक अपने बिजनेस के मॉड्यूल को पहुंचा सकते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहां पर भारत का प्रथम राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया है? ऑप्शन ए है पटना, ऑप्शन बी है Prayagraj, option C Ayodhya, option D है बैंगलोर। इसका सही उत्तर है पटना। हाल ही में किस राज्य में पूर्वोत्तर भारत फिल्म महोत्सव 2024 शुरू हुआ है? ऑप्शन ए है अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है मणिपुर, ऑप्शन डी है सिक्किम। इसका सही उत्तर है मणिपुर। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार कौन दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं? ऑप्शन ए है जेफ बेजोस, ऑप्शन बी है एलॉन मस्क, ऑप्शन सी है मुकेश अंबानी, ऑप्शन डी है गौतम अडानी। इसका सही उत्तर है जेफ बेजोस। भारत के प्रथम ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट का उद्घाटन कहाँ में किया गया है? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी है पंजाब, ऑप्शन डी है हरियाणा।
इसका सही उत्तर है हरियाणा के हिसार में। जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? ऑप्शन ए है बांकीपुर जेल में, ऑप्शन बी है कैंप जेल में, ऑप्शन सी है भागलपुर जेल में, ऑप्शन डी है हजारीबाग जेल में। इसका सही उत्तर है बांकीपुर जेल में। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद साकिर हुसैन, संगीता कुमारी, मुकेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, अपने क्षेत्र के किसी ऐसे पर्यटन स्थल के बारे में बताएं जहां आपको घूमना पसंद है। आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।